हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल? उम्मीद करता हूं कि आप लोग सब मज़े में होंगे। आज हम करने वाले हैं HTET 2011 का QUESTION PAPER, जो कि PRT level है। जी हाँ, काफ़ी पुराना पेपर है, 9 साल पुराना पेपर है ये, और आज इसको हम सोल्व करेंगे। और जैसे कि आपको पता है, आपके अपने इस प्यारे प्यारे चैनल पर हम करते हैं चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पैडागोजी को डिस्कस, ठीक है। तो अच्छे से करेंगे, सारे ही ऑप्शन को अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा, तो ध्यान से देखना, अपनी पेन कॉपी उठा लो और साथ में अपने नोट्स बनाते हुए चलना। स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ हमेशा की तरह कुछ अनाउंसमेंट करना चाहता हूं, तो उम्मीद करता हूं कि आप ध्यान से सुनेंगे, तो प्लीज़ ध्यान से सुन लें। अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। जो रेड कलर का बटन दिख रहा है ना आपको, तो उसको एक बार दबा दें, और उसके साथ में जो प्यारी प्यारी घंटी बज रही है दोस्तों, तो उसको भी आप दबा दें, क्योंकि जब जब आप घंटी बजाते हो तो मेरे दिल में भी प्यार की घंटी बज जाती है यारो। और इसके बाद मैं अनाउंसमेंट करना चाहता हूं कि HTET के पुराने QUESTION PAPER अगर आप सोल्व करना चाहते हैं जो कि ऑलरेडी सोल्व हैं, तो आप प्लेलिस्ट निकाल सकते हैं टेट्स गुरु चैनल पे से। और इसके बाद CTET के PREVIOUS PAPER अगर आप एक्सेस करना चाहते हैं तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। CDP child development and pedagogy का फुल कोर्स अगर आप चाहते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, तो उसकी भी प्लेलिस्ट बनी हुई है। आप सिर्फ वीडियो देखें one by one, one by one. CDP के अंदर तो मैंने 87 के आसपास वीडियो बनाई हुई हैं, जो कि हर वीडियो अपने आप में एक बेहतर मास्टरपीस है। तो दोस्तों बिल्कुल स्टार्ट करते हैं HTET 2011 PRT का QUESTION PAPER। चलिए दोस्तों पहला क्वेश्चन करते हैं, बिल्कुल अच्छे से करेंगे। सर आपने तो पका दिया, अरे नहीं नहीं, थोड़ा सा सेल्फ प्रमोशन करना पड़ता है। ओके, पहला क्वेश्चन है, एक बालक अधिक सीखता है यदि उसे, भाई बालक की बात हो रही है, एक बालक है, बालक अधिक सीखता है यदि उसे हम क्या करने दें या फिर हम क्या कराएं। Taught through text book, taught through computer, taught through lecture method, taught through activity method. तो इसमें देखो पहला जो क्वेश्चन है taught through text book, yes of course हम टेक्स्ट बुक से तो पढ़ाते ही हैं, ठीक है। उसके बाद टॉट थ्रू कंप्यूटर, आजकल तो हम कंप्यूटर से भी पढ़ाने लगे हैं, आपको पता होगा, लेकिन भारतवर्ष के अंदर मोस्ट ऑफ द स्कूल जो गवर्नमेंट के स्कूल्स हैं वहाँ पे अभी भी कंप्यूटर एक्सेस इतना नहीं हो पाया है। Taught through lecture method, lecture method तो हम पढ़ाते ही हैं, लेक्चर मैंने व्याख्यान विधि, व्याख्यान विधि से तो हम पढ़ाते ही हैं बच्चों को। तो अगर मैं एक बेस्ट ऑप्शन देखूं इसमें से जो अप्रोप्रिएट होगा, मैं जाऊंगा ऑप्शन नंबर फोर्थ के साथ, और मैं ही नहीं HTET की जो ऑफिशियल आंसर की थी उसमें भी ऑप्शन नंबर फोर ही है। तो प्लीज़ चिंता ना करें, जो मैं यहाँ पे आंसर बताता हूँ वो HTET के क्वेश्चन के हिसाब से ही होता है, उनके आंसर की के हिसाब से होता है। तो थ्रू एक्टिविटी मेथड, तो जी हाँ, एक्टिविटी मेथड से अगर आप बच्चों को पढ़ाओगे तो बच्चे जो हैं अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है। एक्टिविटी होनी चाहिए, कोई क्रिया होनी चाहिए, ठीक है, क्रिया। और छोटे बच्चे तो पढ़ते ही एक्टिविटी से हैं, और वहाँ पे तो कोई आप व्याख्यान विधि नहीं दोगे, लेक्चर मेथड दोगे तो फिर वो बच्चा सुनेगा नहीं ना, बच्चों के अंदर इतनी समझ डेवलप नहीं हो पाती है उस टाइम तक कि बच्चा आपको बैठ के सुने। लेक्चर मेथड यूज़फुल होता है बड़ी क्लासेस के अंदर, जैसे कि क्लास इलेवेंथ, क्लास ट्वेल्थ। बाकी पाठ्य पुस्तक से तो हम पढ़ाते ही हैं, तो उसमें इतना कुछ खास है नहीं, कंप्यूटर इतना अप्रोप्रिएट है नहीं इसके अंदर। तो क्रिया विधि से अगर बच्चों को पढ़ाते हो, जो कि पढ़ाना भी चाहिए एक टीचर को, अगर छोटे बच्चों को पढ़ाने की बात हो रही है प्राइमरी लेवल पे या फिर एलिमेंट्री लेवल पे सेवन्थ एट्थ की बात हो रही है, तो वहाँ पे क्रिया विधि जो है ज़्यादा यूज़फुल साबित हो सकती है। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कक्षा कक्ष में शिक्षक प्रयास करता है, the teacher in the classroom make effort, makes effort. तो आंसर है, सॉरी ऑप्शन है आपके पास, to provide experience to students, to provide supportive learning environment, या फिर to provide opportunity to reflect, या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो देखो सबसे पहले आपको समझना है कि क्वेश्चन का मतलब क्या है। एक क्लासरूम है, उसके अंदर एक शिक्षक जो है प्रयास करता है, तो शिक्षक क्या प्रयास कर रहा है, शिक्षक क्या प्रयास कर रहा है, जरा ये देखते हैं। छात्रों को अनुभव प्रदान करने का, बिल्कुल सही बात है, छात्रों का अनुभव प्रदान करता है शिक्षक। छात्रों को सहायक अधिगम वातावरण देने का, तो ये भी एक टीचर का काम होता है कि छात्रों को जो है, स्टूडेंट्स को एनवायरनमेंट क्रिएट करने में सपोर्ट करें, बेहतर एनवायरनमेंट क्रिएट करने में सपोर्ट करें जो कि लर्निंग वाला हो, ठीक है। छात्रों को चिंतन का अवसर देने का, बिल्कुल सही बात है, टीचर का काम भी ये होता है कि स्टूडेंट को अपॉर्चुनिटी दें कि वो रिफ्लेक्ट करें। रिफ्लेक्ट का मतलब यहाँ पे होता है कि जो चीज़ें सिखाई हुई हैं एक टीचर के द्वारा, वो जब वो बच्चे कुछ नया कॉन्सेप्ट सीख रहे हों तो पुराना भी बताएँ बच्चे। ऐसा नहीं कि बच्चे जो गूगो की तरह बैठे रहें और बच्चे सर पूछ रहे हैं कि बेटा इसका मतलब बताओ और वो आराम से बैठे हैं ऐसे ही, उनको पता ही नहीं है कि पुराना क्या पढ़ा दिया सर ने। तो वो रिफ्लेक्ट भी करें, पुराना रिफ्लेक्ट भी करें, पुराना दिखाएं कि भाई हाँ सर हमने कर लिया है टॉपिक, आपने करवाया था उस दिन। और सारे ऑप्शन यहाँ पे ठीक है, ऑप्शन फोर्थ के साथ हम जाना पसंद करेंगे। Option number four is the right answer, all of the above. क्या कहना है आप लोगों का? बिल्कुल सही बात है, चलते हैं आगे। उसके बाद ये आ गया आपका क्वेश्चन। दोनों लैंग्वेज में मैंने रखा हुआ है, तो आप हिंदी वाले हिंदी में देख सकते हैं, इंग्लिश वाले इंग्लिश में देख सकते हैं। शिक्षा के दो प्रमुख उद्देश्य हैं, तो शिक्षा के दो प्रमुख उद्देश्य हैं, आपको बताना है शिक्षा के दो प्रमुख उद्देश्य। तो शिक्षा के दो प्रमुख उद्देश्य हैं, सबसे पहला बालकों में विषयों का ज्ञान व उनका मानसिक विकास करना। तो बिल्कुल सही बात है, ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल सही है, ठीक है। बालकों के अंदर जो है एक्चुअली में विषयों का ज्ञान, ठीक है, जिसके लिए टीचर वहाँ पे है वो चीज़ तो टीचर करेगा ही, और बच्चों के अंदर जो है बेसिकली बच्चों का मेंटल डेवलपमेंट करना, ठीक है, बच्चों के मानसिक विकास को प्रभावित करना एक टीचर का उद्देश्य होता है, मेन चीज़ ये है। उसके बाद देख लेते हैं विषयों का ज्ञान देना और परीक्षा के लिए तैयार करना, ठीक है, ठीक ऑप्शन है विषयों का ज्ञान देना और परीक्षा के लिए तैयार करना, लेकिन ये अप्रोप्रिएट नहीं है। टीचर सिर्फ सिवाय इस काम के लिए नहीं है वहाँ पे क्लासरूम के अंदर कि वो जाके सिर्फ, अगर मैथमेटिक्स का टीचर है तो चलो बच्चों आज क्वेश्चंस करते हैं मैथमेटिक्स के, और साथ में सिर्फ उन बच्चों को प्रिपेयर किया जा रहा है मेन असेसमेंट के लिए, ठीक है, just first second third position लाने के लिए बच्चों को प्रिपेयर कर रहे हैं। तो उस संदर्भ में, उस संदर्भ में ये ऑप्शन यहाँ पे गलत हो जाता है, विषयों को ज्ञान देना तथा उनको कंठस्थ करवाना। तो ये चीज़ भी मतलब रट्टा मार पढ़ाई होती है, तो वैसे भी आपको पता है जो मेमोराइजेशन है, मेमोराइजेशन एक नेगेटिव टर्म है, तो नेगेटिव टर्म आ गई तो इसको तो हम देखेंगे ही नहीं बिल्कुल। अब विषयों का ज्ञान देना, व्यव-, व्यावसायिक कौशल का विकास करना, तो ठीक है विषयों का ज्ञान देना, लेकिन साथ में वोकेशनल स्किल, मतलब बच्चे अभी पढ़ाई कर रहे हैं और साथ में हम चिंता करना स्टार्ट कर दें कि बच्चे जो हैं आगे चल के प्रोफेशनली क्या करेंगे, तो वो चीज़ इतना अर्ली स्टार्ट नहीं होता है। तो सेकंड थर्ड फोर्थ ऑप्शन इतने अप्रोप्रिएट नहीं है यहाँ पे, ठीक है। Option first is the right answer कि टीचर का जो मेन काम है वो विषयों का ज्ञान तो देना होता ही है, साथ में सेकंड जो उद्देश्य होता है शिक्षक का वो ये होता है कि बेसिकली बच्चों के अंदर मेंटल डेवलपमेंट करना, चिल्ड्रन की मानसिक स्थिति को सुधारना, ठीक है, context to in according to the subject matter. उसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। अधिकांश बालक अपनी मातृभाषा सीख लेते हैं, तो most of the children learn their native language. Native language का मतलब होता है जो उनकी मातृभाषा होती है वो कौन से माह में या कौन से ईयर में सीख लेते हैं। At the age of one year, at the age of four years, at the age of six years, at the age of two years. तो अगर आप गौर से देखेंगे तो इसका जो आंसर है वो at the age of four year, four year is the right answer, ठीक है। देखो एक, एक आयु, एक वर्ष की आयु में क्यों नहीं, क्योंकि एक वर्ष का बच्चा जो है बहुत ही छोटा होता है, एक वर्ष का बच्चा बहुत ही छोटा होता है। मातृभाषा अगर बच्चा थोड़ा सा बड़ा होगा यानी कि चार या पाँच साल के आसपास होगा तो आप देखोगे बच्चे जो है थोड़ा थोड़ा एक्सप्रेस करते हैं अपने आप को, ठीक है। यूँ तो एक वर्ष की आयु में बच्चा हल्का सा एक एक वर्ड सीख जाता है मामा, लेकिन यहाँ पे मातृभाषा सीखने की बात हो रही है, एक एक वर्ड गिनने की बात नहीं हो रही है, ठीक है। तो चार वर्ष की आयु जो है यहाँ पे अप्रोप्रिएट आंसर होगा। छः वर्ष की आयु में तो बच्चे फराटेदार अपनी मातृभाषा बोलना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। तो चार वर्ष की आयु जो है at the age of four years is the right option, ठीक है, ऑफ द क्वेश्चन नंबर फोर। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, छः से ग्यारह वर्ष आयु वर्ग के छात्रों को आवश्यकता होती है। छः से ग्यारह वर्ष आयु वर्ग के छात्रों का आवश्यकता है कक्षा कक्ष में प्रजातांत्रिक वातावरण की, सीखने में स्वायत्तता की, क्रिया आधारित अंतक्रियात्मक अधिगम की, उपरोक्त सभी। तो सबसे पहले क्वेश्चन देख लेते हैं, इंग्लिश में देख लेते हैं। चिल्ड्रन ऑफ सिक्स टू इलेवन years, ऐसे बच्चे जिनकी एज छः से ग्यारह साल के बीच में है, एक्चुअली में उनको ज़रूरत होती है डेमोक्रेटिक एनवायरनमेंट की, डेमोक्रेटिक एनवायरनमेंट की, सॉरी डेमोक्रेटिक एनवायरनमेंट की ज़रूरत होती है। साथ में ऑटोनॉमी, ऑटोनॉमी मतलब खुद करने की जो बच्चों के अंदर कला आती है, ऑटोनॉमी के भाई मैं ये काम खुद करूँगा। छोटे छोटे बच्चे भाग के करते हैं ना कि नहीं मैं ये काम खुद करूँगा, ऐसे एक्टिविटी बेस्ड इंटरेक्टिव लर्निंग, ठीक है, ऑल ऑफ द अबव. तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर फोर, कि मतलब सारी चीज़ें जो छः से ग्यारह साल के बीच में हैं, जो बच्चे, जो छोटे बच्चे होते हैं, वो सारी चीज़ें थोड़ा थोड़ा करते हैं, ठीक है। उनको डेमोक्रेटिक एनवायरनमेंट की ज़रूरत पड़ती है क्लासरूम के अंदर, घर के अंदर, ऑटोनॉमी लर्निंग अधिगम के अंदर उनको ऑटोनॉमी की ज़रूरत होती है कि भाई हाँ बच्चों को ही आप अपॉर्चुनिटी दें, बच्चे ही सब कुछ करेंगे, ठीक है। एक्टिविटी बेस्ड इंटरेक्टिव लर्निंग की जो जो एक्टिविटी आप करा रहे हो उसके अंदर इंटरेक्शन होना चाहिए। ऐसा नहीं कि पैसिवली बच्चे बैठे हैं गुग्गू बन के, चार बच्चे इधर बैठ गए, पांच बच्चे उधर बैठ गए और जो है अपना जो है कुछ गेम खेल रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं, लेकिन एक दूसरे से इंटरेक्शन नहीं हो रहा है। एक दूसरे से इंटरेक्शन नहीं होगा तो फिर एक्टिविटी का कोई मतलब नहीं रह जाता। Option number four is the right answer. उसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स है, a child shows a child shows jealousy at the age of. तो बच्चा जो है वो ईर्ष्या प्रदर्शन करता है छः माह की आयु में, बारह माह माह की आयु में, अट्ठारह माह की आयु में या फिर चौबीस माह की आयु में। तो कौन से माह की आयु में वो ईर्ष्या प्रदर्शन शो करता है, ईर्ष्या प्रदर्शन करता है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है सिक्स मंथ की आयु में, ठीक है। Six month is the right answer. आपने देखा होगा कि जो छः माह का बच्चा होता है, छः महीने का जो बच्चा होता है, उसके हाथ से अगर आप खिलौना भी छीन लो ना तो वो रोना स्टार्ट कर देता है। तो वो ईर्ष्या ही तो है, ठीक है, आपने देखा होगा, ऑब्जर्व किया होगा, एक बच्चा जो है अपने झुंझुने से खेल रहा है। अब झुंझुने से खेल रहा है तो बच्चे के हाथ में से आपने ना खिलौना छीन लिया। अब बच्चे के हाथ में से अगर आप खिलौना छीन लोगे तो वो रोना स्टार्ट कर देगा, रोना स्टार्ट कर देगा तो that is the egocentric, जो कि पियाजे ने भी अपनी थ्योरी के अंदर कहा था। तो सिक्स मंथ की आयु में ही बच्चा कहीं ना कहीं ईगोसेंट्रिक होना स्टार्ट हो जाता है। तो छः six month is the right answer. उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ बढ़ते हैं। बालक विविध प्रकार से सीखते हैं, तो students learn in variety of ways. तो बेसिकली यहाँ पे जो राइट आंसर है वो है option number second. Option number second is the right answer. ठीक है, कि बच्चा जो है सीखता है प्रयोग करके, विवेचन करके, प्रश्न पूछ के, क्रिया करके तथा चिंतन करके। तो सारे ही जो कारक होते हैं जो हेल्प करते हैं किसी बच्चे के अधिगम के अंदर, उसको सीखने में हेल्प करते हैं, वो है ऑप्शन नंबर सेकंड के अंदर। तो बाकी तो आप देख सकते हैं from the lecture of the teacher, तो नहीं, ये इतना अप्रोप्रिएट ऑप्शन नहीं है इसके अंदर। शिक्षक द्वारा निर्देशित नियंत्रित पाठ्यपुस्तक आधारित शिक्षण द्वारा, तो ये तो टीचर सेंटर्ड हो जाएगा कि टीचर ही सब कुछ करेगा, टीचर ही जो कुछ करेगा तभी बच्चा सीखेगा, तो ये टीचर सेंटर्ड है। बेसिकली आजकल की जो हमारी स्टडी हो चुकी है स्कूलों के अंदर, तो वो है स्टूडेंट सेंटर्ड, चाइल्ड सेंटर्ड, मतलब बच्चों को ही हम अपॉर्चुनिटी देते हैं कि वो ही सब कुछ करे, वही डिस्कशन करे, वही क्वेश्चन पुट करे, वही एक्टिविटी करे, सब कुछ वही करे। तो दैट उसी, अगर हम उसी चीज़ को आगे रखें तो question number second is the right answer. बाकी ऑप्शन आप देख सकते हैं, सारे नेगेटिव ऑप्शंस हैं। क्वेश्चन नंबर एट्थ देख लेते हैं। Children of six to eleven years age group have following characteristic. तो ऐसे बच्चे जिनकी जो एज है वो छः से ग्यारह साल के बीच में है जो बच्चे, उनके अंदर मुख्य विशेषता क्या होती है? Children are natural and active active learners, बिल्कुल सही बात है, ठीक है, और आई थिंक यही ऑप्शन हो जाएगा। Depends on teacher for learning, तो बिल्कुल गलत बात है। जब वो एक्टिव लर्नर हो गया तो टीचर के ऊपर तो डिपेंडेंसी की बात ही खत्म हो गई। Children receive knowledge from teachers, ये भी जैसे कि अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया था कि जो हमारी स्टडी है वो स्टूडेंट सेंटर्ड है, चाइल्ड सेंटर्ड है, ना कि टीचर सेंटर्ड है। Children are not interested in learning, तो जब वो एक्टिव लर्नर हो गया तो फिर वो जो है उसका स्टडी के अंदर इंटरेस्ट नहीं है, तो कहीं ना कहीं ये कहना गलत होगा। तो option number one is the right answer. Question number nine की बात कर लेते हैं। Which statement about a creative child is not true. तो आपको सृजनशील बालक के विषय में एक ऐसी स्टेटमेंट निकालनी है जो कि ट्रू नहीं है। पहला ही ऑप्शन है क्रिएटिव चाइल्ड इज क्यूरियस, एक सृजनशील जो बालक होता है वो जिज्ञासु होता है, तो बिल्कुल सही कथन है ये। सेकंड ऑप्शन देख लेते हैं, सृजनशील बालक साहसी नहीं होता, तो साहसी नहीं होता ये हम कह नहीं सकते, ठीक है, तो ये ऑप्शन यहाँ पे गलत है।
लेकिन उसी कॉन्टेक्स्ट में ऑप्शन यहाँ पे ठीक हो जाएगा क्योंकि रॉन्ग उन्होंने बोला था, तो रॉन्ग हमारा आंसर ये है। Option number second is the right answer कि एक सृजनशील बालक जो है साहसी नहीं होता, एक creative child is not adventurous. तो भाई ऊपर से कुंडली में लिख के लाया कि भाई बच्चा जो है सृजनशील है लेकिन वो साहसी नहीं होगा, तो ऐसा तो हम सोच ही नहीं सकते, ठीक है। बाकी ऑप्शन तो यहाँ पे करेक्ट है। क्रिएटिव चाइल्ड इज एक्सट्रोवर्ट, बहुमुखी होता है। एक क्रिएटिव चाइल्ड इज एम्बिशियस, ठीक है, महत्वाकांक्षी होता है, ठीक है। तो सारे ऑप्शन यहाँ पे क्रिएटिव चाइल्ड को लेके सही है, लेकिन option number second is the गलत है और गलत ही ऑप्शन इन्होंने यहाँ पे हमसे पूछा था। I hope कि आपको सारी चीज़ें समझ में आ रही होंगी, अच्छे से आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहे होंगे। चलते हैं आगे। Next question, question number tenth, new knowledge is acquired through. नवीन ज्ञान, न्यू नॉलेज का मतलब होता है नवीन ज्ञान, जो चीज़ें हम नई नई सीखते हैं। जैसे यहाँ पे भी आप सीखते हो, टेट्स ग्रुप पर भी आप कुछ ना कुछ रोज़ सीख के जाते हो। नवीन ज्ञान की प्राप्ति होती है, तो कब प्राप्ति होती है? तो ट्रांसमिशन ऑफ नॉलेज, मेमोराइजेशन, तो मेमोराइजेशन को तो निकाल दो, एक नेगेटिव है ये तो। Experience and searching new meanings, none of the above. तो सेकंड ऑप्शन तो यहाँ से हटाई दो। ज्ञान स्थानांतरण के द्वारा, यानी कि ट्रांसमिशन ऑफ नॉलेज के द्वारा जो है बच्चे न्यू नॉलेज सीखते हैं। ऑप्शन नंबर थर्ड देख लेते हैं, experience and searching new meanings, तो अनुभव द्वारा नवीन अर्थ ढूँढने के द्वारा। तो option number third is the right answer, ठीक है, कि जो उसको एक्सपीरियंस है, जो उसका अनुभव है, उसके बेस पे, उसकी हेल्प से वो दूसरी नई चीज़ों को ढूँढने की कोशिश कर रहा है, उनको सोल्व करने की कोशिश कर रहा है। जैसे मान लो बच्चे ने मैथमेटिक्स का फॉर्मूला सीख लिया, अब टीचर ने भी उसको कुछ क्वेश्चंस करा दिए, अब टीचर ने कुछ क्वेश्चंस करा दिए, तो अब वो ये पूछेगा टीचर से कि भाई मेरे को ना दस क्वेश्चन कुछ और दे दो सर, अच्छे से मैं उनको भी सोल्व करूँगा। तो वो उनको लगाने की कोशिश करेगा, क्वेश्चन को सोल्व करने की कोशिश करेगा अपने पुराने एक्सपीरियंसेस के हेल्प से। तो नवीन ज्ञान की प्राप्ति कब होती है? जब एक्सपीरियंस के बेस पे, यानी कि पुराना एक अनुभव के बेस पे जो है आप नई चीज़ों को सीखने की कोशिश करते हो। तो option number third is the right answer. Question number ग्यारह देख लेते हैं। शिक्षण एक प्रक्रिया है। Teaching is a process of transmitting knowledge by the teacher to the learner, direct learning, giving instructions, facilitating of teaching learning. तो बेसिकली इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर फोर, कि जो टीचिंग एक प्रोसेस, एक प्रक्रिया है शिक्षण अधिगम का सरलीकरण करने का। मतलब मतलब आपके सब्जेक्ट मैटर में जो डिफ़िकल्ट से डिफ़िकल्ट चीज़ हुई है, तो टीचर का काम क्या है कि उस डिफ़िकल्ट पैराग्राफ को या डिफ़िकल्ट कॉन्टेक्स्ट को या कंटेंट को आपको सिंपल बना के पेश करे। जब टीचर ऐसा काम करता है तो वो लर्निंग को फैसिलिटेट कर रहा है, स्टूडेंट की सहायता कर रहा है। तो बेसिकली अब जैसे मान लो साइकोलॉजी का जो सब्जेक्ट है वो काफ़ी डिफ़िकल्ट सब्जेक्ट है। अगर आप N C R T eleventh की या ट्वेल्थ की एन सी आर टी उठा के देखोगे ना साइकोलॉजी की, तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आने वाला। लेकिन टैट्स गुरु चैनल पर मेरी कोशिश ये रहती है कि आपको वो ज्ञान जो है सिंपल से सिंपल भाषा में समझाया जाए, ठीक है। चलते हैं आगे, सेल्फ प्रमोशन हो गया, आगे प्रोसीड करते हैं।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देख लेते हैं। Social development of a child actually begins, बच्चे का सामाजिक विकास वास्तव में प्रारंभ होता है। तो वास्तव में प्रारंभ होता है तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर थर्ड, पूर्व बाल्य अवस्था में, यानी कि अर्ली चाइल्डहुड के अंदर बच्चे का जो है एक्चुअल सोशलाइजेशन स्टार्ट होता है, जहाँ पे वो बच्चा जो है दूसरे बच्चों के साथ कांटेक्ट में आता है, वहाँ उनको बच्चों को फ्रेंड बनाने की कोशिश करता है, तो वो बच्चे का सामाजिकरण होता है। ठीक है, वैसे कहा जाता है कि बच्चा जब जन्म लेता है तो उसका जो घर है वो ही एक्चुअली में प्राइमरी सोशलाइजेशन है, लेकिन वहाँ पे जो है आसपास के जो गार्जियन होते हैं या पेरेंट होते हैं वो उसके जाने पहचाने होते हैं, तो बच्चा, बच्चे का जो थिंकिंग है वो इतना डेवलप भी नहीं हो पाता है, बच्चा इतना मैच्योर भी नहीं हो पाता है। लेकिन जैसे ही वो अर्ली चाइल्डहुड की स्टेज में एंटर करता है तो वहाँ पे उसका एक्चुअल सोशलाइजेशन होता है, जहाँ पे वो बच्चा जो है घर से बाहर कदम रखता है, चाहे वो स्कूल हो, चाहे वो आस पड़ोस हो, चाहे वो प्ले ग्राउंड हो, चाहे कहीं पे भी हो। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है early childhood. Question number thirteen, a suitable method of teaching primary class children is, मतलब प्राइमरी क्लास के बच्चों को पढ़ाया जा रहा है तो उस चीज़ को लेके उन बच्चों को सूटेबल मेथड क्या होगा पढ़ाने का। ट्रायल एंड एरर मेथड, अरे ये तो, तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता ट्रायल एंड एरर मेथड, इतना मतलब आगे थोड़ी नहीं सोचेंगे हम। इमिटेशन मेथड, लेक्चर मेथड या फिर प्ले वे मेथड। तो इमिटेशन मेथड तो निकाल ही दो, लेक्चर मेथड भी निकाल दो, व्याख्यान विधि। आप छोटे बच्चों को या तो स्टोरी टेलिंग करके पढ़ाओगे, ठीक है, या फिर प्ले मेथड से पढ़ाओगे कि भाई हम ऐसे उनको पढ़ा दें खेल खेल में ही बच्चे का, तो बच्चा तो इंजॉय करे, बच्चा खेल भी रहा है साथ में उसकी लर्निंग भी हो रही है, तो वो जो लर्निंग है उसके लिए जन्म जन्मों तक उसके दिमाग में छप जाएगी। ठीक है, तो खेल विधि से अगर आप बच्चों को पढ़ाने की कोशिश करोगे, छोटे बच्चों को खास तौर पे कह रहा हूँ, बड़े बच्चे तो फिर खेल खेल में ही लगे रहेंगे, वो पढ़ेंगे नहीं। छोटे बच्चों की बात हो रही है क्योंकि प्राइमरी क्लास चिल्ड्रन है, उसको खेल विधि से पढ़ाना पड़ेगा। खेल विधि से पढ़ाओगे तो बच्चा जो है काफ़ी अच्छे से सीखेगा। ठीक है, मैंने जैसे एक दिन एक वीडियो देखा था तो उसमें क्या होता है कि भाई टीचर, एक टीचर ऐसा है, क्रिएटिव टीचर है, जैसे क्लासरूम होता है ना, क्लासरूम की चार दीवारें होती हैं, अरे आप कहोगे चार दीवारें तो होती हैं, तो बच्चों से वो क्या करवा रहा, बच्चों के हाथ में चौक दे दिए और वो क्या एक्चुअली में क्लासरूम के अंदर जो दीवार है उनमें पेंट होता है, मतलब तीन चार फीट की हाइट तक का पेंट होता है, तो वहाँ पे बच्चे चौक चला चला सकते हैं, मतलब उन दीवारों पे, तो वहाँ पे कुछ भी लिख रहे हैं, A B C D A K B, जो हिंदी के कायदे के अंदर होते हैं, हिंदी वर्णमाला जिसको हम कहते हैं, A B C D counting लिख रहे हैं बच्चे। तो बच्चे एक तरीके से खेल भी रहे थे और बच्चे एक तरीके से सीख भी रहे थे। तो खेल विधि, खेल विधि से अगर बच्चों को पढ़ाओगे तो बच्चे जो हैं अच्छे से सीखेंगे और साथ में एंजॉय तो करेंगे ही करेंगे। ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन नंबर 14 देख लेते हैं। भारतवर्ष में प्राइमरी शिक्षा निम्नलिखित पर बल देती है। In India primary education system is laying emphasis on. तो देखो ये जो क्वेश्चन है दोस्तों एक्चुअली में अपने आप में ही गलत है, ठीक है। और मेरे को नहीं पता उस टाइम HTET ने इस क्वेश्चन का आंसर क्या डाला होगा। एक्चुअली में ऐसा ही एक क्वेश्चन मैंने QUESTION PAPER जो है मैंने 2011 का दूसरा देखा है, लेकिन वहाँ पे ये क्वेश्चन नहीं है, 14 क्वेश्चन की जगह कुछ और ही क्वेश्चन है। अगर मैं अपना एक्सपीरियंस बताऊं, अपना व्यू बताऊं इस क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए, तो I think ये क्वेश्चन ही गलत है। यहाँ पे पहले क्वेश्चन समझ लेते हैं, क्वेश्चन कह क्या रहा है। भारतवर्ष में प्राइमरी शिक्षा निम्नलिखित पर बल देती है। तो in India primary education system is emphasis on developing understanding, strengthening spiritual aspect. तो ये तो होता नहीं है, ठीक है, तो इसको तो निकाल दो आप कि आध्यात्मिक पक्ष पर बल देते हैं। Developing critical thinking, encouraging rote learning. तो बेसिकली देखो अगर हम साइकोलॉजी की भाषा के हिसाब से चले तो रोट लर्निंग हमारे लिए एक नेगेटिव चीज़ हो जाएगी। लेकिन अब हम तो सब भारतवर्ष से ही हैं, इंडिया से ही हम, तो हाँ, लेकिन फिर भी हम ये समझते हैं कि हमारी जो प्राथमिक शिक्षा होती है बच्चों को जो प्राइमरी स्कूल एजुकेशन में हम पढ़ाते हैं, और ना केवल प्राइमरी एजुकेशन, बिल्कुल कॉलेज लेवल तक अगर आप चले जाओ ना तो रोट लर्निंग ही होती है, ठीक है। कहीं ना कहीं हम बच्चों को रोट लर्निंग भी कराते हैं कि मतलब रट्टे वाली पढ़ाई है कि काउंटिंग सीख लो, ये सीख लो, वो सीख लो, लेकिन प्रैक्टिकल नहीं है, व्यवहारिक शिक्षा नहीं है कि बच्चों को प्रैक्टिकल करके चीज़ों को सिखाया जाए, एक्टिविटी भी कम है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ऑप्शन 4 भी इसका करेक्ट है, और मैं तो कहता हूँ कहीं ना कहीं थर्ड ऑप्शन भी इसका करेक्ट है कि बच्चों को कहीं ना कहीं हम मजबूर कर देते हैं कि भाई चीज़ें मन मन में समझ लो बेटा, कि ये चीज़ समझ लो, वो चीज़ समझ लो, तो इससे क्या होगी, उसकी अंडरस्टैंडिंग तो अच्छी होगी होगी, साथ में उसकी क्रिटिकल थिंकिंग भी अच्छी हो जाती है, मतलब उसकी सोचने की शक्ति बढ़ जाती है। तो मेरे हिसाब से फर्स्ट भी इसका ठीक है, थर्ड भी इसका ठीक है, और इसका फोर्थ ऑप्शन भी ठीक हो सकता है। तो तीन ऑप्शन इसके ठीक हैं। तो एक्चुअली में अगर हम देखें तो क्वेश्चन नंबर 14 अपने आप में ही कोई क्वेश्चन नहीं बनता है, क्योंकि एक आंसर हमें करेक्ट निकालना होता है। लेकिन यहाँ तो तीन तीन थोड़े से मेरे को अप्रोप्रिएट लग रहे हैं। बच्चे रटते भी हैं, बच्चे साथ में समझते भी हैं, और बच्चों का चिंतन भी अच्छा होता है, यानी कि क्रिटिकल थिंकिंग भी उसकी इंप्रूव होती है, ठीक है। हाँ, सेकंड ऑप्शन को हम यहाँ से निकाल सकते हैं कि बच्चे जो है आध्यात्मिक पक्ष पर बल देते हैं, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। फर्स्ट थर्ड फोर्थ तो अपने आप में ये क्वेश्चन गलत है। बढ़ते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर 15 देख लेते हैं। आज का लास्ट का क्वेश्चन होगा ये।
शिक्षण और अधिक प्रभावी हो सकता है। Teaching becomes much more effective provided, कि भाई शिक्षण को और अधिक प्रभावित हो सकता है अगर हम ये चीज़ें करते हैं तो। तो पहला ऑप्शन है छात्रों को स्वयं कार्य करने की स्वतंत्रता व नियंत्रण दे दिया जाए। स्वतंत्रता का मतलब होता है ऑटोनॉमी, कि छात्र ही सब कुछ करे भाई, ऑटोनॉमी दे दी जाए छात्रों को। पर वैसे भी डेमोक्रेटिक क्लासेस की बात कही जा जाती है कि भाई छात्र ही सब कुछ करें, तो उसके हिसाब से ये ऑप्शन करेक्ट है दोस्तों। Option number one is the correct answer. ठीक है, छात्र अधिगम शिक्षक द्वारा निर्देशित, बाकी तीन ऑप्शंस को पढ़ोगे तो वहाँ पे टीचर्स की बात हो रही है कि टीचर्स, और वैसे तो हम सभी जानते हैं कि आजकल की जो एजुकेशन है, मॉडर्न एजुकेशन के अंदर टीचर सेंटर्ड बात होती ही नहीं है, सारी बात होती है चाइल्ड सेंटर्ड, स्टूडेंट सेंटर्ड। तो उसके कॉन्टेक्स्ट में देखें तो option first will be correct, छात्रों को स्वयं कार्य करने की छूट दे दी जाए कि वो सारी टास्क को नियंत्रण करें। ठीक है, तो पुरानी एजुकेशन में तो ठीक था जहाँ पे बच्चे बड़े आराम से पढ़ लेते थे, लेकिन आजकल तो मेरे को नहीं लगता कि फर्स्ट ऑप्शन भी करेक्ट होगा, क्योंकि अगर बच्चों को ही सब कुछ दे दिया जाए तो फिर टीचर का काम क्या रह जाता है, फिर तो बच्चे ही सब कुछ कंट्रोल करेंगे। और आजकल अगर आप टीचर हैं तो आपने देखा होगा कि पढ़ाई का जो लेवल है वो कितना ड्रास्टिकली डिक्रीज़ हो रहा है। ठीक है, और उस बेस पे अगर बच्चों को ही सब कुछ करने के लिए दे दिया जाए तो मैं नहीं समझता कि कक्षा के अंदर पढ़ाई हो सकती है। ठीक है, लेकिन बहरहाल ये हमारा पॉइंट ऑफ व्यू है, हमारा नहीं मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, आपका पॉइंट ऑफ व्यू कुछ और हो सकता है। ठीक है, क्वेश्चन 15 तक आज हमने करे हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया ये HTET का PRT question paper मैं आपको करा रहा हूँ, 2011 का QUESTION PAPER है। ठीक है, और टोटल 15 क्वेश्चन आज हमने करे हैं, आप अच्छे से देख लेना, अपने नोट्स बना लेना। और कल जो मैं वीडियो लेके आऊँगा वो होगी क्वेश्चन नंबर 16 से लेके क्वेश्चन नंबर 30 तक। ठीक है, तो बने रहें टैट्स गुरु चैनल पर, और अगर कुछ बेनिफिट आपको लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, साथ में प्यार की घंटी जरूर बजाएं। ठीक है, जब जब वीडियो अपलोड होगी तो आपको एक नोटिफिकेशन मिल जाएगी जिसके थ्रू आप वीडियो को वॉच कर सकते हैं। ठीक है, आप CTET के पुराने पेपर एक्सेस करना चाहते हैं, HTET के पुराने पेपर एक्सेस करना चाहते हैं, तो वो आप टैट्स गुरु चैनल से एक्सेस कर सकते हैं, एब्सोल्युटली फ्री, नो कॉस्ट। ठीक है, थैंक यू वेरी मच दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।